जय हिंद दोस्तों, welcome to today exam classes. दोस्तों आज है 19 फरवरी 2022। तो आज के इस वीडियो में हम 19 फरवरी के जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के क्वेश्चन आंसर बनते हैं उन सभी क्वेश्चन आंसर को इस वीडियो में विस्तार से समझेंगे। इसलिए आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और 19 फरवरी के सभी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन आंसर को जरूर याद करें, क्योंकि दोस्तों करंट अफेयर्स के क्वेश्चन आंसर हैं जो आपके हर कॉम्पिटिशन एग्जाम के पेपर में 8 से 10 क्वेश्चन जरूर देखने को मिलते हैं। इसलिए इन सभी क्वेश्चनों को आप जरूर याद करें। और दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में एक सवाल अभ्यास के तौर पर आपसे भी पूछेंगे, जिसका जवाब है वो आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। इसलिए इन सभी क्वेश्चनों को आप पहले जरूर याद करें। तो चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, निम्न में से किस संगठन ने हाल ही में तंबाकू छोड़ो ऐप को लॉन्च किया है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी विश्व स्वास्थ्य संगठन है जिन्होंने हाल ही में तंबाकू छोड़ो ऐप को लॉन्च किया है। किसने किया है तंबाकू छोड़ो ऐप लॉन्च? वो क्या है? विश्व स्वास्थ्य संगठन ने। अगला दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में किस खिलाड़ी ने अपने डेब्यू मैच में तेरह शतक जड़ने का रिकॉर्ड बनाया है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, यानी बिहार के 22 साल के एक बल्लेबाज जिसका नाम है साकिबुल गनी, जिन्होंने अपने पहले ही फर्स्ट क्लास मैच में ट्रिपल सेंचुरी यानी तेरह शतक बनाकर इतिहास का रिकॉर्ड बना दिया है। किसने? साकिबुल गनी ने, जिन्होंने बिहार की टीम से खेलते हुए फर्स्ट क्लास मैच में तेरह शतक जड़ने का रिकॉर्ड बनाया है। अगला नेक्स्ट तीसरा क्वेश्चन है, हाल ही में रूस और किस देश के तनाव के बीच बबुस्का बटालियन काफी चर्चा में रही है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, यानी हाल ही में रूस और यूक्रेन देश के बीच तनाव के बीच एक बबुस्का बटालियन नाम की सेना है जो काफी चर्चा में रही है। किस देश की बीच? रूस और यूक्रेन के बीच के तनाव के बीच। और इस सेना का नाम क्या है? बबुस्का, जिसमें सारी महिलाएं हैं वो इस बटालियन में शामिल हैं। अगला चौथा क्वेश्चन है, निम्न में से किस बैंक ने हाल ही में एग्री इन्फिनिटी कार्यक्रम शुरू किया है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, यानी हाल ही में यस बैंक है जिन्होंने एग्री इन्फिनिटी इन्फिनिटी कार्यक्रम को शुरू किया है। किस बैंक ने हाल ही में एग्री इन्फिनिटी कार्यक्रम शुरू किया है? वो क्या है? यस बैंक ने। अगला नेक्स्ट पांचवा क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना ने युद्धपोत आईएनएस विशाखापट्टनम से समुद्र से किस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी भारतीय नौसेना है जिन्होंने हाल ही में अपने युद्धपोत आईएनएस विशाखापट्टनम से 18 फरवरी 2022 को समुद्र में एक ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया है। किस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का? ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का। और किसने किया है? भारतीय नौसेना ने। और इस मिसाइल का सफल परीक्षण है वो किया है आईएनएस विशाखापट्टनम युद्धपोत से। और इस मिसाइल की मारक क्षमता है वो 400 किलोमीटर की मारक क्षमता है और इसे भारत और रूस के संयुक्त प्रयास से इस मिसाइल को विकसित किया गया था। किस मिसाइल को? ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल को। अगला छठा क्वेश्चन है, कौन सा संस्थान विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन की मेजबानी करता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, यानी ऊर्जा और संसाधन संस्थान है जो विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन की मेजबानी करता है। कौन सा संस्थान? वो है ऊर्जा और संसाधन संस्थान। और इस बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इस शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किया था। किस शिखर सम्मेलन का? विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन का, जो ऊर्जा और संसाधन संस्थान के द्वारा मेजबानी की जाती है इसकी। अगला क्वेश्चन सातवां क्वेश्चन है, किस आईआईटी संस्थान ने के शोधकर्ताओं ने ओरिगामी मेटोमटेरियल्स नामक की एक नई सामग्री विकसित की है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, यानी आईआईटी मद्रास के शोधकर्ता हैं जिन्होंने ओरिगामी मेटोमटेरियल्स नामक की एक नई सामग्री विकसित की है। किस आईआईटी संस्थान ने? आईआईटी मद्रास ने। अगला नेक्स्ट आठवां क्वेश्चन है, भारतीय सेना के deputy chief of army staff के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, यानी चनीरा पोनपा हैं, जिनको हाल ही में भारतीय सेना के deputy chief of army staff के रूप में नियुक्त किया गया है। किसे? चनीरा पोनपा को। और वहीं राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा समन्वय के पद पर अशोक कुमार को नियुक्त किया गया है। किसे किया गया है? राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा समन्वयक के पद पर जी अशोक कुमार को। और भारतीय सेना के deputy chief staff of army के किसे बनाया गया है? वो बना है चनीरा बंसी पोनपा को। अगला क्वेश्चन है, संध्या मुखर्जी का निधन हुआ है, वह एक प्रसिद्ध क्या थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी महान बंगाली गायिका संध्या मुखर्जी हैं, जिनका हाल ही में 90 वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। कौन थी वो संध्या मुखर्जी जिनका हाल ही में 90 वर्ष की उम्र में निधन हुआ है? वो एक प्रसिद्ध गायिका थी जिन्हें फरवरी जनवरी 2022 में भारत सरकार ने पद्म पुरस्कार से नवाजा था, लेकिन उन्होंने पद्म पुरस्कार को लेने से इनकार कर दिया था। किन्होंने? संध्या मुखर्जी ने, जो एक बंगाली गायिका थी जिनका हाल ही में 90 वर्ष की आयु में निधन हो गया है।
नेक्स्ट अगला अंतिम क्वेश्चन है, किस विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं ने एक ऐसा अणु विकसित किया है जो कोरोना वायरस स्पाइक प्रोटीन को निष्क्रिय कर सकता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी हेलसिंकी विश्वविद्यालय हैं जिनके शोधकर्ताओं ने एक ऐसा अणु विकसित किया है जो कोरोना वायरस के स्पाइक प्रोटीन को निष्क्रिय कर सकता है। किस विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं ने? हेलसिंकी विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं ने। तो दोस्तों ये थे 19 फरवरी 2022 के करंट अफेयर्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर। उम्मीद करता हूँ ये सभी क्वेश्चन आपको अच्छे से याद हो गए होंगे। अगर याद हो गए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार है तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। और दोस्तों अब इस वीडियो के लास्ट में एक अभ्यास सवाल है जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। तो दोस्तों आज का अभ्यास सवाल है, हाल ही में किस राज्य के पुलिस ने स्मार्ट कार्ड शस्त्र लाइसेंस की शुरुआत की है? तो ऑप्शन है बिहार राज्य की पुलिस ने, पंजाब राज्य की पुलिस ने, दिल्ली पुलिस ने या फिर तमिलनाडु राज्य की पुलिस ने। इन चार ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही है जिस राज्य की पुलिस ने स्मार्ट कार्ड शस्त्र लाइसेंस की शुरुआत की है, वो आप कमेंट में जरूर लिखकर बताइए। और दोस्तों हम मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।